मूवी के स्टार्ट होते ही दो कॉलेज स्टूडेंट दिखाए जाते हैं, जिसमें एक पैक्सटन और दूसरा जोश था। ये दोनों दरअसल यूरोप में घूमने आए होते हैं। फिर उन लोगों को आइसलैंड में उनका दोस्त ओली मिल जाता है। फिर एक नाइट वो नाइट क्लब से अपने हॉस्टल वापस आते हैं तो वहाँ का दरवाज़ा बंद पाते हैं। बार बार नॉक करने पर भी कोई भी नहीं खोलता तो उन्हें मजबूरन बाहर ही रुकना पड़ता है। तभी उनका एक नेबर एलेक्स वो उन्हें अपने फ्लैट पर बुलाता है और वो लोग चले भी जाते हैं। एलेक्स वहाँ पर उन्हें सजेशन देता है कि वो स्लोवाकिया के हॉस्टल में चले जाए, वहाँ पर उन्हें बहुत सारी गर्ल्स मिलेगी जिनके साथ वो एंजॉय कर सकते हैं। ये सुनते ही उनके मन में लड्डू फूटने लगते हैं और वो लोग अगले ही दिन स्लोवाकिया की ट्रेन में बैठ जाते हैं। उसी ट्रेन में उनके साथ एक बिजनेसमैन भी सफ़र कर रहा था और वो बिजनेसमैन जब खाना खा रहा था तब उसके हाथ बहुत ही ज़्यादा वाइब्रेट हो रहे थे, जिसे देखकर सारे लोग हैरान थे क्योंकि वो शख्स उन्हें काफ़ी अजीब लग रहा था। फिर वो लोग आपस में बात करने लगते हैं और बातों ही बातों में वो बिजनेसमैन जोश के पैर पर हाथ रख लेता है, जिससे जोश को काफ़ी गुस्सा आता है और वो चिल्लाता है। इस कारण वो बिजनेसमैन वहाँ से नाराज़ होकर चला जाता है। फिर वो लोग थोड़ी ही देर में स्लोवाकिया पहुँच जाते हैं। स्लोवाकिया के स्टेशन पर उतरते ही वो लोग देखते हैं कि उन तीनों के अलावा पूरे स्टेशन पर कोई भी नहीं है। स्टेशन बिल्कुल ही खाली था। इस बात को वो नज़रअंदाज करते हुए हॉस्टल पहुँच जाते हैं और वहाँ पर उन्हें हर तरफ लड़कियाँ ही लड़कियाँ नजर आती है, जिसे देखकर वो लोग काफ़ी खुश हो जाते हैं। इसके बाद वो लोग अपने रूम में जाते हैं, जहाँ पर उनके रूममेट नतालिया और स्वेटलाना से मिलते हैं। वो दोनों लड़कियां उन सबको स्पा में इनवाइट करती है और वो लोग उनके पीछे पीछे चले जाते हैं। इसके बाद नाइट में वो लड़कियां उन्हें एक डांसिंग क्लब में भी ले जाती हैं, जहां पर सारे लोग मिलकर बहुत एंजॉय करते हैं। फिर जोश फ्रेश होने के लिए क्लब से बाहर आता है। तब वहाँ के कुछ क्रिमिनल बच्चे उसे घेर लेते हैं और उससे पैसों की डिमांड करते हैं। तब वही बिजनेसमैन जो ट्रेन में था वो वहाँ पहुँच जाता है और उनके सामने पैसे फेंक देता है, जिसे बच्चे उठाकर भाग जाते हैं। वहाँ पर जोश उस आदमी को thanks बोलने के साथ साथ एक ड्रिंक ऑफर करता है और ट्रेन में अपने किए गए बिहेव के लिए माफ़ी भी मांगता है। और दूसरी तरफ ओली एक लड़की को लेकर मजे करने के लिए कहीं चला जाता है। सुबह उठकर वो दोनों काफ़ी खुश होते हैं क्योंकि वो लोग जो सोचकर आए थे उससे कहीं ज़्यादा अय्याशी यहाँ कर चुके थे। लेकिन रात में गया हुआ ओली उन्हें कहीं भी नहीं मिल रहा था। वो कई बार ओली का फ़ोन भी ट्राई कर चुके थे, पर दूसरी तरफ से कोई रेस्पॉन्स नहीं मिल रहा था। तब रिसेप्शनिस्ट उन्हें बताता है कि वो तो मॉर्निंग में ही चेकआउट करके चला गया है, पर यह बात उन दोनों की समझ से बिल्कुल भी बाहर थी। अभी एक जैपनीज लड़की जिसका नाम काना था उन दोनों के पास आती है और फोन में ओली और उसकी फ्रेंड युकी की पिक्चर दिखाती है। वो उन दोनों को बताती है कि ये पिक्चर उसकी फ्रेंड ने उसे मॉर्निंग में ही भेजी है। साथ ही युकी भी लापता है। कुछ देर गुजर जाने के बाद ओली के नंबर से उन दोनों के पास एक पिक्चर आती है जिस पर लिखा हुआ था कि मैं घर पहुंच गया हूँ, पर हकीकत में ऐसा कुछ भी नहीं था। रियलिटी तो ये होती है कि किसी ने उसका सर उसकी बॉडी से अलग कर दिया था और साथ ही वो युकी को भी टॉर्चर कर रहा था। दूसरी तरफ पेस्टन और जॉर्ज काना के साथ मिलकर वो जगह से निकलने का प्लान बनाते हैं। तभी वहां पर नटालिया और स्वेटलाना आ जाती है और उन दोनों को डांसिंग क्लब चलने के लिए फोर्स करती है और ज़्यादा फोर्स करने पर वो दोनों साथ में चले जाते हैं। और क्लब में जाने के बाद वो लड़कियां उन दोनों को कुछ खिला देती है और जिसकी वजह से जोश की तबीयत खराब होने लगती है और वो वापस उठकर हॉस्टल में आ जाता है और जैसे ही वो अपने रूम में पहुंचता है गिरकर बेहोश हो जाता है। साथ ही साथ पेस्टन की भी तबीयत खराब होने लगती है और वो वॉशरूम की बजाय क्लैथ रूम में चला जाता है।
और उसका डोर बाहर से अपने आप लॉक हो जाता है, जिससे वो अंदर बंद हो जाता है। और जब उसे होश आता है तो वो मुश्किल से ही कुछ देख पा रहा था। वो देखता है कि किसी ने उसे एक रूम में लॉक कर दिया है और उसके चारों तरफ़ कई प्रकार के औज़ार पड़े हुए हैं। पहले तो कोई आदमी आता है और उसके चेहरे से मास्क हटा देता है, फिर एक ड्रिल मशीन से उसके चेस्ट में दो होल कर देता है। और वो आदमी कोई और नहीं होता, बल्कि जो ट्रेन में मिला था वही बिजनेसमैन था। वो जोश को बताता है कि वो हमेशा से सर्जन बनना चाहता था, पर कभी भी नहीं बन पाया। और इसकी वजह ये थी कि उसके हाथ हमेशा बहुत कांपते रहते थे। यहाँ पर जोश उससे भीख माँगता है कि वो उसे जाने दे। वो बाहर जाकर भी किसी को कुछ नहीं बताएगा, बस उसे ज़िंदा छोड़ दे। अब वो बिजनेसमैन पहले तो जोश के पाँव पीछे से काट देता है और साथ ही साथ सामने वाले रूम का दरवाज़ा भी खोल देता है और जोश के हाथ पाँव भी। फिर बोलता है कि अब वो आज़ाद है और वो जा सकता है। जोश वहाँ से जल्दी से भागने की कोशिश करता है, पर कटे हुए पाँव की वजह से वो तुरंत वहीं गिर जाता है। फिर वो क्रॉलिंग करके रगड़ते हुए वहाँ से बाहर निकलने की कोशिश करता है, पर वो आदमी उसका गला काटकर उसे जान से मार देता है। दूसरी तरफ़ पेस्टन को होश आता है तो वो हॉस्टल पहुँचता है और जोश के बारे में पूछता है तो रिसेप्शनिस्ट उसे बताता है कि वो मॉर्निंग में ही चेकआउट करके चला गया है, जिससे वो फिर से काफ़ी हैरान हो जाता है, क्योंकि ये दूसरा पर्सन था जो बिना बताए वहाँ से चेकआउट करके चला गया है। फिर वहाँ पर वो एक रूम रेंट पर माँगता है, जिस पर वो रिसेप्शनिस्ट उसे एक रूम देता है और साथ ही वो उससे काना के बारे में पूछता है, जो जैपनीज लड़की उन्हें मिली थी, जिस पर रिसेप्शनिस्ट उसे जवाब देता है कि वो भी मॉर्निंग में चेकआउट करके चली गई है। अब पेस्टन अपने रूम में आता है तो उसके साथ फिर से वही सब होने लगता है जैसा वो फ़र्स्ट टाइम आया था तब हुआ था। यानी रूम में आते ही उसे दो लड़कियाँ मिलती हैं और वो उसे स्पा के लिए इनवाइट करती है। ये सब कुछ उसे काफ़ी अजीब लग रहा था। फिर वो फिर से जॉर्ज का फ़ोन ट्राई करता है, पर अब भी कॉल नहीं लग रहा था। अब वो हॉस्टल में नटालिया और स्वेटलाना से जॉर्ज के बारे में पूछता है। तब वो पहले तो बात टालने की कोशिश करती है, पर जब वो गुस्से में पूछता है तब वो उसे बताती है कि कि उन्होंने जोश को एक आर्ट गैलरी में देखा था। फिर नटालिया पेस्टन को वहाँ ले जाने के लिए निकल जाती है। वो उसे एक पुरानी फैक्ट्री में ले जाती है, जहाँ पर बहुत से अमीर लोग बॉडीगार्ड के साथ खड़े थे। अब जब वो लोग अंदर जाते हैं तो वो देखते हैं कि उस आदमी ने जोश को बुरी तरह से चीर फाड़ा हुआ था और वो किसी तरह का ऑपरेशन कर रहा था। पर इससे पहले कि वहाँ पर वो कुछ कर पाता, सिक्योरिटी गार्ड आ जाते हैं और उसे पकड़कर वहाँ से ले जाते हैं। अब पेस्टन अपने चारों तरफ़ देखता है, जहाँ पर लोगों को बहुत बुरी तरह से टॉर्चर किया जा रहा था और हर तरफ़ सिर्फ़ चीखने और चिल्लाने की ही आवाज़ें आ रही थी। फिर उसे एक रूम में ले जाकर बाँध दिया जाता है और साथ ही एक आदमी उसे टॉर्चर करना शुरू कर देता है और एक हथियार से वो उसका हाथ काटने के चक्कर में उसकी दो उंगलियाँ काट देता है और इसकी वजह से उसकी हथकड़ी भी कट जाती है और वो आज़ाद हो जाता है। अब वो फिर से आगे बढ़ता है पर उसका पैर फिसल जाता है और नीचे गिर जाता है, जिससे उसके हथियार से उसी का पैर कट जाता है। अब पेस्टन जल्दी से खुद को आज़ाद करता है और पिस्टल से उसे शूट कर देता है। गन की आवाज़ गार्ड सुन लेते हैं और वो उस रूम की तरफ़ जाने लगते हैं। फिर पिस्टन वहाँ से निकलता है और भागते हुए एक रूम में पहुँच जाता है, जहाँ पर उसे बहुत सारी लाशें मिलती हैं। फिर अचानक से वहाँ पर कोई आ जाता है तो वो उन डेड बॉडी के बीच में ही छुप जाता है। अब वो आदमी उन सारी डेड बॉडीज को वहाँ से कहीं दूसरी जगह ले जाता है, जहाँ पर उसे जोश की बॉडी भी मिलती है। वहाँ पर वो किसी तरह खुद को संभालता है और मौका मिलते ही उस आदमी को भी मार देता है। अब वहाँ से निकलकर वो लिफ्ट के ज़रिए फ़र्स्ट फ्लोर पर पहुँचता है, जहाँ पर उसे काफ़ी अच्छे कपड़े मिलते हैं, जिन्हें वो पहन लेता है। अब उस ड्रेस की पॉकेट में उसे एक कार्ड मिलता है, जो उस जगह का एड्रेस था। उस जगह का नाम एलिट हंटिंग था और उसी कार्ड के पीछे अलग अलग कंट्रीज़ के लोगों का रेट भी लिखा हुआ था, जिसमें अमेरिका के लोगों का रेट सबसे ज़्यादा था। पेस्टन ये सब पढ़ ही रहा था कि वहाँ पर एक आदमी आ जाता है, लेकिन वो समझता है कि पेस्टन एक क्लाइंट है। वो उसे बताता है कि उसे एक जैपनीज लड़की मिली है, जिसके साथ उसने बहुत कुछ प्लान किया हुआ है। यहाँ पर वो किसी और की नहीं, बल्कि उस लड़की काना की बात कर रहा था, जिसे पेस्टन मॉर्निंग से ढूँढने की कोशिश कर रहा है। और उस आदमी के जाते ही पेस्टन उस आदमी की गन उठाता है और वहाँ से बाहर आ जाता है। बाहर आकर गाड़ी में उसे एक चाबी भी लगी हुई मिलती है। अब वो गाड़ी में बैठ ही रहा होता है कि उसे काना के चीखने की आवाज़ सुनाई देती है। तब वो फ़ौरन अपने जान की परवाह किए बगैर उसे बचाने चला जाता है और वो जैसे ही रूम में घुसता है, वह देखता है कि वही आदमी टॉर्च से उसकी आँखों को जला रहा है। तब वो उस आदमी को भी वहीं मार देता है। लेकिन काना उस समय बहुत ही ज़्यादा पेन महसूस कर रही थी, क्योंकि उसकी एक आंख बाहर आ चुकी थी। अब पेस्टन उसे बचाने के लिए उसकी आंख को उसकी बॉडी से काट कर अलग कर देता है। यहाँ पर यह बहुत ही डिस्टर्बिंग सीन दिखाया जाता है। अब किसी तरह वो बड़ी मुश्किल से अपनी जान बचाकर वहाँ से बाहर आते हैं और गाड़ी में बैठकर वहाँ से भाग जाते हैं। इसके साथ ही बहुत से सिक्योरिटी गार्ड उनका पीछा करने लगते हैं। रास्ते में जाते हुए उसे नटालिया, स्वेटलाना और एलेक्स नज़र आते हैं और इन लोगों की वजह से ही ये सब हो रहा था। तो वो उन सबको गाड़ी से उड़ा देता है, जिससे सारे लोग वहीं मारे जाते हैं। अब वो लोग वहाँ से बचते हुए किसी तरह स्टेशन तक पहुँच जाते हैं, पर वहाँ भी बहुत से लोग उन्हें ढूंढ रहे थे। वहाँ पर मिरर में काना अपने फेस को देखती है, जिसे देखकर वो बहुत ही गिल्टी फील करती है कि उसका पूरा फेस बिगड़ चुका है और वो सामने से आते हुए ट्रेन के सामने कूद कर अपनी जान दे देती है। इस घटना के कारण सारे लोग वहाँ पर आ जाते हैं और वहाँ भीड़ लग जाती है। तब मौके का फ़ायदा उठाते हुए पेस्टन भागकर ट्रेन के अंदर छिप जाता है और ट्रेन भी वहाँ से चलने लगती है। और जब वो ट्रेन में बैठा हुआ होता है, तभी उसे उस बिजनेसमैन की आवाज़ सुनाई देती है। जिस स्टेशन पर वो आदमी उतरता है, पेस्टन भी उसके पीछे पीछे वहीं उतर जाता है और वो उसका पीछा करने लगता है। वो बिजनेसमैन अपनी छोटी बेटी के साथ होता है। फिर वो लोग अलग अलग वॉशरूम में चले जाते हैं। वो आदमी काफ़ी देर अपनी बेटी का बाहर इंतज़ार करता है, पर उसकी बेटी बाहर नहीं आती। वो अंदर जाकर देखता है तो वहाँ पर उसकी बेटी मौजूद नहीं होती। वो इधर उधर अपनी बेटी को ढूंढता है, पर उसे कहीं पर भी अपनी बेटी नज़र नहीं आती। दूसरी तरफ़ पेस्टन उसकी बेटी को किडनैप करके अपने साथ ले जाता है और वो आदमी अपनी बेटी को ढूंढता ही रह जाता है। इस मूवी में जो क्लब दिखाया गया है, वो एक ऐसा क्लब है जहाँ पर अमीर और रईस लोग अपना गुस्सा और भड़ास निकालने के लिए अलग अलग कंट्रीज़ के लोगों को अपना शिकार बनाते हैं और उन्हें जान से मार देते हैं। और अलग अलग कंट्रीज़ के लोगों का अलग अलग रेट था और सबसे ज़्यादा रेट यूएस के लोगों का था, क्योंकि वो यूएस के लोगों से काफ़ी ज़्यादा नफरत करते थे और इस काम में वहाँ की लोकल पुलिस भी उनके साथ मिली हुई थी। वो लोग विजिटर्स को लड़कियाँ प्रोवाइड करते हैं और इसी आड़ में वो उन्हें मार देते हैं। इसी के साथ मूवी यहीं खत्म होती है। मूवी कैसी लगी comment करके ज़रूर बताना और भी कुछ बताना हो तो comment कर सकते हो।